हेलो स्टूडेंस अब हम लोग देखेंगे मर्ज फंक्शन का वर्किंग देखेंगे तो मैं प्रिवेस भी बताई हूँ मैं पूरा नहीं बताऊंगे एक मॉडियोल आपको बताऊंगे एक्जाम में भी आप उसी को ऐसे ही कर सकते हैं इसको रिफर्ड तो देखो मैंने ये ए 80-20 मिला तो 20 और 80 में ग्रेडर कौन है आपका 80 तो बाद में 20 स्मॉलर है तो पहले 20 आजाएगा सिमिलरली 40-30 कंबाइन किया इन इंक्रीजिंग ओर 50-60 को कंबाइन किया 10 और 70 को कंबाइन किया जब मुझे ये मिल गया तो मैंने फिर इसको और इसको कंबाइन किया तो जब मुझे 80-20 ये और ये मिल गया 40-30 तो फिर मैंने इनको मर्ज किया मर्ज के साथ सा सौर्टिंग भी किया 20 और 30 में स्मॉलर कौन है 20 फिर next 30 और 80 में स्मॉलर कौन है 40 80 और इंफिनिटी में स्मॉलर कौन है 80 तो यहां पर ये आ गया फिर इन दोनों को कंबाइन किया तो इन दोनों को कंबाइन करके ये मिला अब मैं इन दोनों लिस्ट ये वाला और ये वाला इसके लिए मैं आपको मर्ज करके देख क्योंकि इन दोनों को ही हम मर्जिंग करत ये लिस्ट में लिख लिया है, ये एक्जाम्पर, ओके, तो ये आपकी, अभी तो ये मेरा array A है, इसमें मेरा ये वाला portion left sort हो गया, right sort हो गया, लेकिं left और right को अभी फिर से मुझे sorting करने पड़ेगी, इन दोनों को combine करते समय, ओके, तो basically ये जो हर process में क्या होता है, आपका array म से ही 80 और 20 को एक temporary array में डाला, फिर उसको merge करके वापस array में वापस वट कर दिया, तो यहाँ पर ये जितने process हुआ, इस stage तक, तो ये सारा process के लिए मैंने एक temporary array लिया था, दो temporary array, फिर उनको sorting करके, मैं वापस से अपने original array में क्या की elements को put up कर दिया, okay, इसी लिए ये दोनो उसे लेके 7 तक mid कितना है इसका 3, okay, तो यहाँ पर सबसे पहले अब हम करेंगे 2 sub array बनाएंगे temporary, तो मैंने यहाँ पर एक n1 variable लिया है, जो बोलता है mid minus l plus 1, तो देखो mid कितना है मेरा यहाँ पर 3, okay, यह मेरा mid है, यह मेरा low है, और यह मेरा high है, तो 3 minus 0 plus 1, तो यह कितना मिल गया मुझे 4, similar way, h, h कितना है high मेरा 7, और mid कितना है 3, 7 minus 3 कितना मिल गया मेरे को यहाँ पर 4, तो मुझे 2 variable, एक n1 की value 4 मिल गई, n2 की value 4 मिल गई, अब मैं इसे एरे बनाऊंगी, एरे का जो size रहेगा, वो रहेगा 1, 2, 4, देखो 0 नहीं लिया है, मैंने यहाँ पर 1 से लेक 4, that is 1, 2, n1 का मैं create कर रहे हूं, similarly एक और right area कर रहे हूं, 1, 2, 1, 2, आपका n2, n2 की value कितना इकली है 4, जरूरी नहीं कि हर बार यह सेम रहेगा, अभी मेरे example में 8 elements थे बोलके 4, 4 आया, अगर यहाँ पर 7 होता, तो 1 में 4 होता, 1 में 3 होता, तो आप यहाँ पर यह भी, मैं एक right area करूँगी 1 से लेके 4 तक, तो मेरे पास एक area बन जायागा, 1, 2, 3, 4 वाला, एक left और एक right area बनेगा, 1, 2, 3, 4, अभी यह दोनो area खाली है मेरे पास, अब इसको मुझे populate करना है, तो कैसे करूँगी, यह main area से मैं एक में left वाला portion डालू और एक में right वाला portion डालूँगी, तो उसके लिए, यहाँ पर दो लूप जिला रहे है, सबसे पहले left वाले area को fill करेंगे, तो यहाँ पर बोलते है, I equal to 1 to N1, N1 की value कित्ती है, 4, ओके, तो I to 4, तो यह चार बर लूप जलाएंगे, तो सबसे पहले यहाँ धेहाँ से देखो तो सबसे पहले यहाँ पर है, left of I, I क्या है मेरा, 1, 1 से start होगा, फिर left of, इसमें 2, I 2 जाएगा, फिर 3 जाएगा, और I कहां तक जाएगा, आपका 4 तक यह चले जाएगा, ओके, अब इसमें मुझे A से ही value लेके इसमें put करना है, मेरे temporary area में, तो अब देखो, L, L किता है मेर 0, है न, I initially किता है, 1, minus 1, तो यह क्या हो जाएगा, A 0, ठीक है, तो कहने का मतलब है, यह left area में, यह left area में, सबसे पहला 1 position पर A 0 आजाएगा, तो A 0 की value किती है, 20, next, उसके बाद, फिर से देखो, 0, I अब कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, तो 0, plus 2, minus 1 किता हो जाएगा, A 1, तो अब इसमें कौन सी वाली जाएगा, A 1, similarly इसमें क्या जाएगा, A 2 और इसमें क्या जाएगा, A 3, तो 0, 1, 2, 3, तो 30, 40, 80, तो यहाँ पे 30, 40, और 80, 1, 2, 3, और 4 में आगया, यहाँ पे 30, 40, और 80, ठीक है, तो अब left area को populate कर दी हूँ, temporary area, अब मैं right वाले को populate करूँग ठीक है, तो right वाले के लिए बोलता है, right, J, A, M plus J, तो mid कितना है, यहाँ पे 3, 3, तो J भी कहां से जा रहा है, 1 से लेके N2, that is, कहां तक चलेगा, आपका यह 4 तक चलेगा, तो initially A mid कितना है, आपका 3, तो 3 plus J कितना है, initially J कितना रहेगा 1, तो 3 plus 1 कितना हो जाएगा, 4, फिर J A2 हो जाएगा, तो A5, फिर 3 हो जाएगा, J तो A6, और यह कितना हो जाएगा, आपका A7, और यह सारा किस में जाएगा, सबसे पहले right of 1 में, फिर right of 2 में, right of 3 में, और right array 4 में, यह सारा आपका element यहां से shift हो जाएगा, तो यहाँ पे एक right array है, yes, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, तो इसमें A4, 5, 6, और 7, तो 4 में है 10, 50, 60, और 70, yeah, okay, next इसके बाद बोलता है, N1 प्लस 1, तो N1 कितना है आपका 4, तो N1, 4 प्लस 1 कितना होगा 5, बोलता है लेफ्ट के फिफ्थ पोजिशन में, लेफ्ट के फिफ्थ पोजिशन में किसको पूट आप कर दो, infinity, ठ तो लेफ्ट के फिफ्ट पोजिशन में इन्फिटी को पूट करें दे, वासी बोल रहा है, राइट के यानि 4 प्लस 1, तो फिफ्थ पोजिशन पे क्या डाल दो, यहाँ पे फिफ्थ पोजिशन पे क्या डाल दो, आप infinity, ओके, अब यहाँ पे देहान से देखिए, यब मैं के लूप चला रही हूं जो चलेगा 0 से लेके कहा तक चलेगा आपके 7 तक चलेगा यह जो के लूप है यह जो के लूप है आपका 0 से लेके 7 तक चलेगा तो कैसे चल रहा है देखो यहां पर तो बोलता है हर स्टेप में आपको आप कंपेर करना है जी के साथ तो यहां पे मैं एरे बना लेती हूं इसको मैं डायरेक्ट एक्स्प्लेयन कर देती हूं आपको ठीक है यहां पर मेरे पास दू एरे है एक यह मेरा लेफ्ट है और यह मेरा राइट है लेफ्ट में जो वाल्यू है 20 30 40 80 20 30 40 80 इंफिनिटी और राइट में जो मेरा वाल्यू है 10 50 60 70 10 50 60 70 और इंफिनिटी तो अब यहां डाइरेक्ट देख लेते हैं यह मेरा है लेफ्ट इसके लिए जो वेरेबल यूसकी हो आई और यह मेरा राइट है इसके लिए वेरेबल क्या यूसकी हो जे तो आब इसके बाद यहां पर देखते हैं तो सबसे पहले यहां पर आई ह और यहां पे क्या है मेरा J अब आप यह देखिए यह बोलता है L of I less than equal to R of J है अगर L I less है या equal R of J से तो AK में किसको डालोगे left of I में डालोगे ठीक है तो आप यहां पे A ले लो इसमें आपका 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7 तक ठीक है यह लूप आपको 0 से लेके 7 तक चलाने है ओके ना I और J में compare करते हैं यह देखिए बोलता है अगर L I less है R J से तो AK में क्या चले जाएगा अगर L I चले जाएगा और I I increment होगा अधर्वाइस AK में क्या जाएगा, right चले जाएगा और क्या हो जाएगा आपका J increment हो जाएगा बस इतना ही है, simple है तो 20 और 10 में छोटा कौन है 10 तो यानि कि अब इसमें कौन जाएगा J, J चला गया AK में, ओके और साथ में आप j increment हो जाएगा तो j अब increment होके यहाँ आ जाएगा next. next. 30 और 50 में चोटा को ने आपका 30 तो यह अब इधार आगए i increment हो गया 40 और 50 में 40 i increment हुए यहाँ पिर 40 आ गया पी, 50 और 80 में तो 50 यहां पर, OK, और अब जें इंगर्यमेंट होगा, 60 और 80 में, 60 और जें अब इंगर्यमेंट होगे, 70 और 80 में, 70 तो j increment हो गया और infinity और 80 में कौन है 80 हो गया कि यह आपका 0 से लेकर कहां तक चलेगा 7 तक stop कर दिये तो यह आपको क्या मिल गया यहाँ पे आपका answer इस तरीके से आपका merge पास क्या करता है यह जो merge वाला portion है यह merge आपका call करता है सबसे पहले हम दो variable लेते हैं उस variable में हम दोनों array का जो भी size होता है उसको यहाँ पे obtain करते हैं फिर हम एक array बनाते हैं उसी size को लेके उसके फिर हम उस दोनो array में left और right array में मेरे main वाले array से ही value को मैं यहाँ पे add करती हूँ और फिर उस array के last वाले position पर infinite infinite आती हूँ for comparison के लिए ठीक है फिर मैं loop चलाती हूँ तो मेरा जो array यह जो 4-4 element है 8 elements है तो 0-7 तक मैं loop चलाई हर बर compare करी छोटा वाले को डाली और साथ में उसके i अगर i डला है तो i increment होगा अगर left वाले से डला है तो क्या होगा इस तरीके से मुझे अपना original array मिल जाएगा ठीक है तो यह सारे modules के लिए था मैंने एक module लेकर आपको क्या किया यहां पर explain किया okay so we'll stop here now